हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे व्रत के लिए बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जिसके लिए आपको ना ही साबूदाना भिगोने की ज़रूरत होगी और बहुत ही आसानी से ये नाश्ता बन जाएगा, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स, recipe ज़रा सी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं बॉयल आलू। तो यहाँ पर मैंने दो बॉयल आलू लिए हैं और पहले हम इन आलूओं को जो है मैश कर लेंगे। तो यहाँ पर आलू को जो है आप कद्दूकस भी कर सकते हो और मैंने यहाँ पर फॉक से मैश किया है, आप जैसे भी करना चाहो वैसे इनको मैश कर सकते हो। तो ये देखिए, आलू को मैंने यहाँ पर मैश कर लिया है। अब यहीं पर हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च डालने के बाद में हम यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। उसके बाद वन चौथाई के लगभग काली मिर्च पाउडर इसमें डालेंगे। और उसके बाद यहाँ पर मैंने सेंधा नमक डाला है, जो व्रत वाला नमक होता है वो मैंने इसमें डाला है। और उसके बाद तीन चम्मच हम यहाँ पर साबूदाना का पाउडर डाल देंगे। तो यहाँ पर साबूदाने को मैंने पीस लिया है और यहाँ पर तीन चम्मच मैंने इसमें डाला है। उसके बाद इस तरह से हम हाथों से अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करके इस तरह से हमें इसको तैयार कर लेना है। और ऑयल को मैंने पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था और जब अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तब इस तरह से हम छोटे-छोटे से पकौड़े इसमें बनाकर डाल देंगे। तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि दूर दूर ही इनको डालना है और इस तरह से हम जो है सारे पकौड़ों को इसमें डालकर तैयार कर लेते हैं। एक बार में जितने आ जाए उतने हमें इसमें डाल लेने हैं और इनको हमें जो है सिकने देना है। तो अच्छी तरह से सिकने के बाद में हमें इनको उलट पलट कर अच्छी तरह से इस तरह से क्रिस्पी होने तक सेक कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर इन पकौड़ों को हमें जो है हाई फ्लेम पर ही सेकना है। यहाँ पर गैस को बिल्कुल भी मीडियम आप ना करें, नहीं तो पकौड़े जो है अच्छी तरह से नहीं सिकेंगे। तो अच्छी तरह से कुरकुरा होने तक ही हमें इनको सेक कर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए बढ़िया तरीके से सिक गए हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं और इसी तरह से सबको बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने सारे पकौड़ों को बनाकर तैयार कर लिया है और इनको आलू और साबूदाने के पाउडर से बनाया है और बहुत ही जल्दी से ये बन जाते हैं, बहुत ही कम समय में ये बनकर तैयार हो जाते हैं। तो व्रत में आप इनको खाइए, एकदम चटपटे होते हैं और आपको ये जो है बहुत ही ज़्यादा पसंद आएँगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये recipe ज़रा सी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
तो मिलते हैं अच्छी से नई recipe के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.